बच्चों, आज हम पढ़ेंगे places of worship. People of different religions go to different places to worship. अलग अलग मज़हब के लोग अपने अलग अलग जगहों पे इबादत करने के लिए जाते हैं। ठीक है बच्चों। Hindu worship in the temple. They offer flowers to their different gods. Their holy book is the Bhagavad Gita. देखो बच्चों, इसमें क्या कहा गया है कि जो हिंदू लोग हैं वो जाते हैं अपनी पूजा करने के लिए, अपनी इबादत करने के लिए कहाँ? मंदिर में। ठीक है ना? टेंपल को बोलते हैं हिंदी में, ये उर्दू में मंदिर। मंदिर में जाते हैं। वो अपने तरीके से वहाँ पे पाठ पूजा करते हैं, मतलब इबादत करते हैं। को जैसे वो अपने तरीके से वहाँ फ्लावर डालते हैं, फूल डालते हैं, ठीक है ना, अपने गॉड को, ठीक है। और जो उनकी होली बुक है, जो उनकी मजहबी किताब है, उसको कहते हैं भगवत गीता जी, ठीक है ना। ठीक है बच्चों। Muslim offer namaz prayers in the mosque, their holy book is the Quran. कहते हैं कि जो मुस्लिम लोग हैं वो अपनी नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं मॉस्क, यानी कि मस्जिद में जाते हैं। कहाँ जाते हैं? मस्जिद में अपनी नमाज़ पढ़ने के लिए जाते हैं। और जो उनकी मजहबी किताब है वो क्या है? कुरान। क्या है? कुरान। ठीक है बच्चों। Sikhs go to the Gurdwara to offer their prayers. Their holy book is the Guru Granth Sahib ji. कहते हैं कि जो सिख लोग हैं वो अपनी अपने प्रेयर करने के लिए, यानी कि अपनी इबादत करने के लिए गुरुद्वारा जाते हैं, ठीक है ना। उनकी इबादत गाह है गुरुद्वारा। उनकी जो मजहबी किताब है, उनकी मजहबी किताब जो है वो है गुरु ग्रंथ साहब जी, ठीक है। Christian go to the church to pray, their holy book is the Bible. जो क्रिश्चियन लोग हैं, जो क्रिश्चियन लोग हैं वो अपनी इबादत करने के लिए कहाँ जाते हैं? चर्च में। और जो उनकी मजहबी किताब है उसे कहते हैं हम बाइबल। ठीक है बच्चों, यही है हमारा जो आज का टॉपिक था, ये था Places Of Worship के जो ये अलग अलग मज़हब के लोग कहाँ कहाँ किस किस इबादत गाह में अपनी इबादत करने के लिए जाते हैं। ठीक है बच्चों, जैसे कि मैंने आपको एक बार फिर से कहूँगी, जैसे कि मैंने आपको कहा कि जो हिंदू लोग हैं, हिंदू लोग जो है वो अपनी इबादत करने के लिए मंदिर जाते हैं, ठीक है ना। और उनकी जो मजहबी किताब है, इसको आपको याद करना होगा, आपको दिमाग में रखना, उनकी जो मजहबी किताब है वो श्री भगवत गीता जी है।
ठीक है बच्चों, और जो ये मुस्लिम लोग हैं ये अपनी इबादत करने के लिए मॉस्क जा मॉस्क जाते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो जो उनकी इबादत, ठीक है ना, उनकी जो किताब है जिस पे वो इबादत करते हैं उसे कहते हैं कुरान। सिख सिख लोग वो कहाँ जाते हैं अपनी इबादत करने के लिए? गुरुद्वारा। और जो उनकी मजहबी किताब है उसे कहेंगे हम गुरु ग्रंथ साहब जी। जो क्रिश्चियन लोग हैं वो अपनी इबादत करने के लिए चर्च में जाते हैं। कहाँ जाते हैं बच्चों? चर्च में। उनकी जो मजहबी किताब है उसे कहते हैं हम बाइबल। तो प्यारे बच्चों, ये था हमारा आज का टॉपिक Places Of Worship. मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ भी आया होगा और अच्छे से आपको दिमाग में भी रहा होगा, और इसको एक बार फिर से पढ़ के रिवाइज़ करके इसको अपने दिमाग में डाल देना। तो कल हम फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।